Hello students, this is Sonia. Welcome back with another video. आज हम करने वाले हैं question number 7 from your exercise number 1.4. So let's start. An elevator descends into a mine. Shift at the rate of 6 meter per minute. If the descent starts from the 10 meter above the ground level. 10 meter above, जब की बात कर रहा है, ground level से, तो हमेशा value कैसी आएगी? Positive. यान how long will it take to reach minus 350 meter? यानि की हमें negative, यानि नीचे की तरफ जाना है. तो कितना time लेगा है, कितना how long, मतलब कितना लंबा होगा, distance बतानी है. ठीक है? So यहाँ पर देखिए, जो हमें starting में value दी हुई है. अनिशल हाइट है, जो अलियेटर की हमें कितनी दी गई है? 10 meter above. तो राइड रूं करेंगे, the initial height of elevator, कितनी दी गई है आपको? 10 meter. तो simple सी बात है, यह 10 कैसा आएगा? Positive, क्योंकि हमें ground से above level बता रहा है, तो positive हो जाएगा. So final depth क्या बताई गई है? यहाँ पर दिखिए हुए हैं, minus के 350 meter. So the total distance to descended by the elevator. कितनी है? क्या हो जाएगी? देखिए, minus के 350, हम क्या करेंगे? जो उपर वाली value है, उसको minus कर देंगे. यह positive 10 है, तो क्या बन जाएगा? minus के 350, और यह minus के 10 हो जाएगे, it's mean minus के क्या आजाएगे? 360. अब देखिए, इस तरीके से आएगे. पॉस गर लेते हैं, यह हमारा ground है. तो यहाँ पर है 10 meter above, और यहाँ पर है यह minus का 350 below. अब अगर हम total distance की बात करेंगे, तो यह वाली distance और यह वाली distance क्या हो जाएगे? देखिए, यहाँ वाली distance और यहाँ वाली distance दोनों ही count हो जाएगे. तो यहाँ पर आजाएगा minus का 350 and minus का 10 is equal to में क्या करेंगे? minus का 360. So then, time taken by the elevator to descent. क्या दिया हुए? वन मीटर की बात चल रही है. और कितना है वन मीटर में कर रहा है वो? वन, 6 मीटर. यहाँ यहाँ भे minus का 6 मीटर हो जाएगा. क्यूं हो जाएगा minus का 6? में बताया गया था कि वो क्या हो रहा है? 6 मीटर पर मीनट के अकोर्डिंग क्या हो रही है? डिसेंट हो रही है. ठीक है? So, time taken by the elevator to descent. ठीक है? अब देखिए हैं पर time taken by the elevator to descent का 1 मीटर था. तो हमारे पास वैल्यू कितनी है? minus के 6 मीटर दी हुई है. ठीक है? तो अब टोटल बताना है यहां पर तो elevator को डिसेंट होने में क्या कितना नदा कितनी distance करेगा? तो minus का क्या है? यहां पर 360 है. और इसको हम डिवाइड किससे कर देंगे? जो हमारे पास है पर यानि पर मीनट में कितना वो decrease हो रहा है. ऐख है. तो अब क्या होजएगा यह? माइनस का 360 अ पर में क्या होजएगा? माइनस का 6. तो माइनस से माइनस कैंचल आउट होजएगा. six and one is on six, six six are 36 and zero. तो इंस चोटिस आजएगा. तो यह क्या आगया? Sixty मीनट. ठीक है? हमेझे पूछा क्या गया था? book कर दो एकसरे स्टेजरी नबर 1.4 को और दो समय जुछ एंग। एंग। एंग।